कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबा दें। नमस्कार दोस्तों, ईको गार्डन में शिक्षा मित्रों का धरना इस कड़कती ठंड में, जाड़े में लगातार जारी है। 235 दिन हो गए हैं शिक्षा मित्रों को धरना प्रदर्शन करते हुए। एक तरफ जहाँ बीजेपी सरकार अपनी जिद पे अड़ी है, शिक्षा मित्रों की नहीं सुन रही है, वहीं दूसरी तरफ आम शिक्षा मित्र एसोसिएशन की अध्यक्ष उमा देवी भी अपनी जिद पर अड़ी हैं और अपने साथियों के साथ इस कड़कड़ाती ठंड में लगातार ईको गार्डन में धरना प्रदर्शन जारी करे हुए हैं। एक तरफ शासन की जिद है तो एक तरफ शिक्षा मित्रों की जिद है। शिक्षा मित्र काफ़ी दिनों से ईको गार्डन की तरफ एकटक निहार रहे हैं कि कब उमा देवी आर पार का बिगुल बजाएंगी, कब आर पार की लड़ाई कर ललकार होगी। और आज वो दिन आ गया है जब उमा देवी ने शासन की निष्ठुरता को देखते हुए आर पार की लड़ाई लड़ने का एक ऐलान कर दिया है। आने वाली 10 तारीख को ईको गार्डन में एक जिलाध्यक्षों की एक अहम बैठक होने जा रही है, जिसके बाद आर पार की लड़ाई होगी। बताते चलें कि शिक्षा मित्रों को काफ़ी संगठनों का समर्थन मिल चुका है और बड़ी संख्या में लोग एक लाख बहत्तर हज़ार शिक्षा मित्रों के साथ खड़े हैं। उमा देवी जी, ईको गार्डन में शिक्षा मित्रों को धरना प्रदर्शन करते हुए आज 235 दिन पूरे हो गए हैं। कड़ाके की ठंड है पूरे उत्तर भारत में। आप लोग लगातार यहाँ खुले आसमान में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। सरकार भी कहीं से कोई चेत नहीं रही है, कोई हरकत नहीं है, किसी प्रकार से कोई भी सूचना नहीं है। ऐसे में शिक्षा मित्र की अगली रणनीति क्या होगी, कब आर पार का बिगुल बजेगा, सभी शिक्षा मित्र ये जानने के लिए बिल्कुल व्याकुल हैं और आपकी तरफ निहार रहे हैं।
मेरे भैया, आज जो माहौल बीजेपी सरकार ने बनाया है, एकदम सच है कि मेरे भाई बहन विषम स्थिति में फंसे हुए हैं। बड़े बड़े घोषणा नेतागिरी लोगों की चलती रही, आजकल हो रहा है, होता रहा और विसंगतियाँ फैलती रही। मैंने आह्वान किया कि आप ईको गार्डन में आइए, सच की लड़ाई जहाँ से होती है उस लड़ाई को लड़िए और सच को आईने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन फिर भी मेरे भाई बहन परेशान रहे ग्रुपों में। पर्सनली फ़ोन करके आप सभी से कहूँगी कि हिम्मत रखिए, हौसला मत तोड़िए, मंजिल अवश्य मिलेगी, क्योंकि सच को कोई झुटला नहीं सकता। सत्य परेशान होता है, पराजित नहीं होता, और इंसान को अपनी इंसानियत आज नहीं तो कल एहसास कराती है। जो लोग गद्दारी कर रहे हैं वो स्वयं के जाल में फंसेंगे कहीं ना कहीं। आप ईमानदार हैं, आप ईमानदार बने रहिए। मंजिल मैंने शुरुआत की, वो मंजिल आज कारवां बना। उस दीपक को मैंने जलाया जिस दीपक की मुझे ज़रूरत थी। आज पूरे विश्व को मैंने एहसास कराया कि वो दर्द हमारा दुनिया देख रही है, जहां बीजेपी सरकार ने बड़े आसानी से हमको अयोग्य का मुहर लगवा दिया। पूरे विश्व को मैंने एहसास करा कि हम अयोग्य नहीं थे, हमारे साथ शोषण किया गया।
जी।
रही बात रणनीति की, रणनीति शासन की हलचल न होने के उपरांत शासन द्वारा हमेशा केवल छोटी सी छोटी विसंगतियों को आगे बढ़ा देने के कारण मेरे भाई बहन व्याकुल हो गए।
जी।
काफ़ी उन्हें उम्मीद थी कि शीतकालीन सत्र में होगा। देखिए, दुराभाव बहुत है। सरकार चाहती तो एक लाइन में खाली कहती कि हम आपके साथ हैं, हम खड़े हैं। आप खाली कहते कहते चले गए, कोरा आश्वासन देते देते आपका मंच पटल पे कुछ नहीं। और मैं बिना लिए जाऊंगी नहीं।
जी।
लेने के लिए ही मैं इसी को गार्डन में तपस्या कर रही हूँ, चाहे सुबह हो, चाहे दोपहर हो, चाहे शाम हो, चाहे रात हो, मैं चल रही हूँ। दुर्भाग्य एक चीज़ का है कि भाई बहन मेरे बहुत जल्दी विश्वास करते हैं दूसरों में, उनको सच समझने में टाइम लग जा रहा है।
जी।
विसंगतियाँ थी, आप अभी भी अपने को ऐसे जगह खड़ा करिए जहाँ सभी को चट्टानी एकता की ज़रूरत है।
जी।
और सभी को कहूँगी कि उतरो इसी को गार्डन में। अभी पहले मैं 10 तारीख को जिलाध्यक्ष भाई बहनों की मीटिंग बुलाई हूँ, इसी 10 को उनसे मंत्रणा करने के बाद आवाज़ लगा दूंगी आर पार का, और शासन से मैं वो एहसास करवा दूंगी कि जो बेटी आपसे पेट की रोटी मांग रही थी वो अब बाहर निकलने को तैयार है।
जी, इसी दस तारीख को। जी। जी।
ये अब बीजेपी सरकार को सोचना समझना है कि बीजेपी सरकार आगे क्या रणनीति, डंडा बजाएंगे। शिक्षा मित्र परिवार के पास वो हथकंडा है कि अब आप भूल जाइए वो चीज़, जहां आप मांगेंगे वोट वहां वहां शिक्षा मित्र परिवार करेगा आपका विरोध, क्योंकि हमने वो दंश, वो विष, वो जहर दो साल पिया जब हमारे घरों में मौत का तांडव होता रहा, और हमने आप पे यकीन किया, विश्वास किया, और हमें केवल छलावा मिला, धोखा मिला, कोरा आश्वासन मिला।
जी।
आपका खुद का ना संकल्प पत्र पूरा हुआ, ना घोषणा पत्र पूरा हुआ, चाहे वो प्रधानमंत्री हो चाहे मुख्यमंत्री हो, एक्स वाई जेड, सब खाली बेवकूफ़ बनाए।
जी।
आज मेरे भाई बहन सब ईको गार्डन के तरफ नज़र लगाए पड़े हैं, और मैं तैयार हूँ आपके लिए।
बिल्कुल।
उतरिएगा और आर पार होगा सरकार से।
जी।
और जितने भी भाई बहनों ने मुझे समर्थन भेजा है उनको आभार भेजते हुए, एल I you, media, प्रशासनिक सभी को आभार भेजते हुए।
जी। जी। उमा देवी जी, ये बताइए कि 10 तारीख का जो कार्यक्रम आपने तय किया है, 10 जनवरी का जिलाध्यक्षों की जो मीटिंग होने जा रही है, किस प्रकार की ये मीटिंग होगी, कहाँ कहाँ से लोग आएंगे और किस प्रकार की रणनीति आगे?
जी, ये मीटिंग पिछहत्तर जिलों के जिलाध्यक्ष, महामंत्री भाई बहन आएंगे, जो मेरे हाँ मेन मेन पदाधिकारी, क्योंकि वो अपना दो चार दिन में पूरे जिले का भ्रमण करके आगे की रणनीति बनाकर उतरेंगे लखनऊ में, कमर कसेंगे।
जी, मेन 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 पदाधिकारी जी। जी। जी।
जरूरी नहीं कि वो लखनऊ में ही उतर के आ जाए, कहीं भी उत्तर प्रदेश के किसी कोने में बिगुल फूकेंगे और सरकार से आमना सामना करेंगे, क्योंकि सरकार छलावा के अलावा कुछ नहीं जानती है।
जी। जी। शिक्षा मित्र भाई बहनों से क्या अपील करना चाहेंगे?
आप मौत को न चुनिए, हिम्मत रखिए, हौसला रखिए, मंजिल नज़दीक है, आपके कदम चूमेगी, आज नहीं तो कल
और पीएम मोदी जी से, सीएम योगी जी से क्या कहना चाहेंगी?
अनुनय विनय, क्या आपने शीतकालीन में जारी तो करवाया, लेकिन उसको खुले शब्दों में नहीं करवाया आपने, वो चीज़ बर्दाश्त नहीं।
जी। जी।
जब आप शीतकालीन सत्र में दिला ही रहे हैं तो बढ़िया भाव आपने क्यों नहीं दिया और खुलकर आपके सदन में क्यों नहीं बोला गया?
जी। जी।
क्यों अभी भी उसको रहस्य बना के छिपाया गया है?
हम्म।
अभी भी कुछ तो कुछ है।
जी।
इसलिए मेरे भाई बहन अभी भी बड़े परेशान है बेचारे कि हुआ क्या शीतकालीन सत्र में।
जी। जी, कल भी हम लोग की बात हुई, परसों भी बात हुई, लोग पीएमओ से फ़ोन आ गया मेरे पास, प्रधानमंत्री मोदी से शिक्षा मित्रों की मीटिंग हो गई, इस तरीके की भ्रामक पोस्टें।
अरे ये तो ये तो जो आ, क्या कहें, नेताओं की भरमार हो चुकी है शिक्षा मित्र परिवार में, सच समझने की ताकत नहीं और आसमान में उड़ने की फितरत।
जी। हम्म।
आसमान में इंसान वही उड़ता है जो धरती पकड़ बनता है, जो अंगद की तरह पैर जमाता है और जो समाज से न्याय की गुहार लगाता है, जो अपने सुख का परित्याग करता है, औरों के लिए बलिदान बन जाता है, वो सारे श्रेणियों को पार करता है।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
और घर बैठ के नेतागिरी, एसी की गाड़ी, बंगला, सुख ऐश्वर्य, विलासिता, बोल कोई परित्याग नहीं कर पाता है।
हम्म। जी। जी, अपना नंबर भी एक बार बोल दीजिए।
चौरानवे पंद्रह चौवालीस उन्नीस पच्चीस नौ चार एक पाँच चार चार एक नौ दो पाँच nine three three five four five five three four five तिरानवे पैंतीस पैंतालीस तिरपन पैंतालीस। बी एस एन एल वाला व्हाट्सएप और कॉलिंग दोनों है। आ, दूसरा वाला जो है वो ओनली कॉलिंग है। सभी भाई बहनों को जिन्होंने मुझे समर्थन दिया है उनके लिए पूरे विश्व में जिन जिन लोगों ने मुझे समर्थन दिया है, अब आप तैयार रहिएगा। अब मैं आपसे विनती गुजारिश अनुरोध करती हूँ कि अब मैं आर पार करने जा रही हूँ सरकार से। आप सभी ने जैसे अपना स्नेह प्यार ममता दुलार दिया था, उसी तरीके से इस मैदान पे उतर करके अपना स्नेह प्यार ममता दुलार दीजिएगा और अपने बाड़ी को विराम देते हुए धन्यवाद।